नया साल आ रहा है और इसी नए साल में बहुत सारी आटो मोबाइल्स कम्पनियां अपने नए नए लॉंच करने की तैयारी कर रही है और इसमें महिंद्र टाटा, मारुदी सुजुकी और हुन्डेई मोटर्स जैसी बड़ी-बड़ी कम्पनियां शामिल है इन में से हुन्डा इंडिया भी अपनी नए गाड़ी कैस्पर को लॉंच करने जा रही है परसो भी गाड़ी एक माइक्रो सभी गाड़ी होने वाली है हुन्डेई का स्पार्स बिगाड़ी कम कीमत और जबरदस्त के फीचर्स के चलते हर आम लोगों की पहली पसंद बनने वाली है अगर आप भी होन्डा सभी गाड़ी के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अभी से एक लाइफ कर दीजिए साथ ही हमारे चैनल इंडियान का रिव्यू सब्सक्राइब कर बल आइकन का बटन भी दबा दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो मिसना करें अपकमिंग हुंड़ी के आसपास है सभी गाड़ी की बात करें तो यह गाड़ी कम कीमत और शांदार माइलेज के चलते हर मध्यम वरगिय परिवार की पहली पसंद बनने वाली है हुंड़ाई के आसपास ग्लोबल पॉट्फोलियो में सबसे छोटी है स्वीकार है अपकमिंग हुंड़ी पर माइक्रो गाड़ी में मिलने वाले इन जिनके अगर हम बात करें तो इसमें कमपनी ए शोन ने लीटर की क्षमता थाली दो पेट्रोल इंजिन का विकल्प देगी जिसमें एक नैचरल एक्सपाइड और दूसरा टर्बो इंजिन नैचरल स्पार्टन जिन से 76 बीचपी की पावर और पोर्ट स्पीड का आटोमेटिक गियर बॉक्स के साथ आएगा वही तर्बो इंजिन से 100 बीचपी की पावर जेनरेट हो गाया इंजिन भी पॉल स्पीड ट्रांस्मिशन के साथ आएगा डिजाइनर लुक्स की बात करें तो अपकमिंग हुंडे के आसपास सभी का लुक एक बॉक्स डिजाइन जैसा है जो की इस कार के नाम को पूरी तरह से परिभाशित करता है अपकमिंग का स्परधा में स्प्लिट एड हैड लैंप्स दे टाइम रनिंग लाइट सर्कुलर हैड लैंप्स गाड़ी के फ्रंट लुक को और भी शांदार बनाते हैं साइड प्रोफाइल की बात करें तो इसमें स्क्वोर्ड ओफ फील आख के साथ रूफ रेल्स और स्टाइलिश डॉल टोन अलोई विल दिये गए हैं सांज की बात करें तो होंडा गाड़ी की लंबाई 3595 mm, चौडाई 1595 mm और उचाई 1575 है अगर हम लॉंच डेट की बात करें तो अपकमिंग हुंड़ी के आसपास भी गाड़ी को कमपनी 2023 के शुरुआती महीनों में लॉंच कर सकती है लॉंच होते ही हुंड़ी के आसपास गाड़ी का कड़ा मुकाबला ताटा कंचन, रेनॉल्ट क्विट जैसी छोटी माइक्रो सभी गाड़ी से होगा रही बात कीमत की दो बता दे कि अपकमिंग हुंडे के आसपास भी गाड़ी को कमपनी 3 लाख रुपए से भी कम कीमत में लौज कर सकती है जो कि यह कीमत 5 लाख रुपए के उपर जाने वाली है मुझे लगता है आपको अपकमिंग हुंडा के बारे में जानकर काफी अच्छा लगा होगा अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे करें ज्यादा श्रेयर थैंक यू वेरी मच